Hello dear student, welcome back to Rise Study. और आज के इस वीडियो में जो है हम बात करेंगे Class 12th Political Science जो है आप लोगों का, उसका जो भी V V I Prashn है, जो परीक्षा में पूछने का जो है पूरा पूरा चांस है, उसी प्रश्न पे हम बात करेंगे। तो आप लोग वीडियो में बने रहिए। देखिए, पहला प्रश्न जो हम यहाँ पे लिए हैं आप लोगों के लिए, सामाजिक न्याय क्या है, तो इसका सटीक परिभाषा हम बताएंगे। देखिए, कर रहा है जो सामाजिक न्याय क्या है, आप लोगों का क्वेश्चन है, तो इसका आंसर जो हम लिखेंगे, समाज के सभी वर्गों को समानता मिले, उनकी मान सुरक्षित हो तथा गरीबी व बेकारी जैसे दोषों का निराकरण हो, आर्थिक विषमता दूर की जाए। यानी कि समाज के, समाज जो है, हमारा जो समाज है उसमें सभी वर्ग के लोग को जो है समान अधिकार जो है मिलना चाहिए। और उसके बाद जो है उनको जो है समाज में जो है एक तरह से मान लीजिए जो बोरिंग एक तरह से फील नहीं हो, अकेलापन जो है फील नहीं होना चाहिए। उनको लगे जो हम जो है जो समाज में रह रहे हैं ना, उसमें जो है हम सुरक्षित हैं और गरीबी नहीं रहना चाहिए, बेरोजगारी भी नहीं रहना चाहिए। तो इस जहाँ पे जो है ये सब है वहाँ पे जो है सामाजिक न्याय बना हुआ है, अर्थात जहाँ पे नहीं है वहाँ पे सामाजिक न्याय बना नहीं है। चलिए, तो इस प्रकार आप लोग सामाजिक न्याय समझ गए हैं। आगे बात करते हैं। आगे दो नंबर का प्रश्न आप लोगों के समक्ष करा है, केंद्र शासित राज्य क्या है, तो इसका भी डिफिनेशन हम लिखे हैं। देखिए, करा यह भारत का वह भाग है जो प्रत्यक्ष केंद्रीय सरकार का अधीन है। मतलब कि प्रत्यक्षता यानी कि एक तरह से मान लीजिए जो भारत का वह भाग जिसमें जो है केंद्रीय सरकार के अधीन होता है। जैसे मान लीजिए जो यहाँ पे जो है केंद्र का जो है शासन रहता है, वो क्या कहलाता है, केंद्र शासित राज्य कहलाता है। यहाँ का रहा राज्यों की तरह इसे स्वायत्तता प्राप्त नहीं होता है। यहाँ जो है राज्य की तरह जो है इसको विशेष अधिकार जो है प्राप्त तो नहीं होता है। और एक तरह से मान लीजिए तो यहाँ पे जो है जो केंद्रीय शासन जो है लागू रहता है, कहाँ पे, केंद्र शासित प्रदेश पे। आगे बात करते हैं तीन नंबर प्रश्न पे, करा भारत के पहले राष्ट्रपति और वर्तमान राष्ट्रपति के नामों को लिखिए। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, जो भारत के पहले राष्ट्रपति और वर्तमान राष्ट्रपति के नाम को लिखना है, ठीक है। तो देखिए इस पे हम बात कर लेते हैं। करा भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हुए और वर्तमान के जो राष्ट्रपति है द्रौपदी मुर्मू है, आप लोग को याद होगा। आगे देखिए, करा जिन्होंने 25 जुलाई 2022 को भारत के 15वें राष्ट्रपति के रूप में शपथ लिया है। यानी कि जो हमारे द्रौपदी जी हैं जो भारत के 15वें राष्ट्रपति बने ना, कब बने हैं, 2022 में। भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगर महिला राष्ट्रपति की बात किया जाए तो इसके हिसाब से जो है द्रौपदी जी जो है लगभग हाँ दूसरा जो है दूसरा राष्ट्रपति है महिला, दूसरा महिला राष्ट्रपति बने हैं भारत के। इससे जो भारत के प्रथम महिला राष्ट्रपति की बात अगर किया जाए तो वो थे प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। आप लोग याद रखिएगा। तो आप लोग का तीन नंबर प्रश्न जो है कंप्लीट हो जाता है। इसमें आराम से आप लोग एग्जाम में लिख सकते हैं। जो भारत के प्रथम राष्ट्रपति जो है, भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे और जो वर्तमान राष्ट्रपति है वो द्रौपदी जी हैं, यानी कि द्रौपदी मुर्मू। और ये जो है द्रौपदी मुर्मू जो है 2022 में जो है भारत के पंद्रहवें राष्ट्रपति के रूप में शपथ ग्रहण की थी। आगे देखिए, आगे प्रश्न आप लोग का दल बदल से आपका क्या अभिप्राय है, यानी कि दल बदल से आप क्या समझते हैं, दल बदल क्या है। देखिए कह रहा है यदि कोई विधायक या सांसद अपने दल अथवा निर्दलीय मंच का त्याग कर किसी अन्य दल में जा मिलता है, यानी कि इतना बात समझ जाइए, जब कोई पार्टी का जो नेता होता है या सांसद होता है, ओ सॉरी नेता, नेता जो हो गया, ठीक है, वो क्या करता है, जब अपने पार्टी से निकल के दूसरे पार्टी में जा चल जाएगा, ठीक है, या कोई निर्दलीय जो नेता है वो चुनाव जीत के और फिर से दूसरे कोई पार्टी में शामिल हो जाएगा, तो यही दल बदल कहलाता है। इतने बात समझ जाइए, जो कोई नेता जब एक पार्टी से निकल के दूसरे पार्टी में शामिल हो जाएगा तो क्या कहलाएगा, दल बदल कहलाएगा ना। देखिए यहाँ पे हम लिख दिए, यदि कोई विधायक या सांसद अपने दल अथवा निर्दलीय मंच का त्याग कर किसी अन्य दल में जा मिलता है या नया दल बना लेता है तो यह दल बदल कहलाता है। ठीक है, बात कंप्लीट है। छोटा सा जो है आप लोगों का ये जो है इसका जो परिभाषा था, तो इस पर, पर, प्रकार जो है आप जो है अभी तक जो है चार क्वेश्चन जो है टोटल समझ गए हैं। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आगे हम पांच पांचवा क्वेश्चन बताएंगे आपको। देखिए आगे का क्वेश्चन है, आगे का क्वेश्चन आप लोगों का जो शिमला समझौता क्या है, तो शिमला समझौता पे हम बात करेंगे। देखिए करा शिमला समझौता पर पाकिस्तान के राष्ट्रपति भुट्टो, ठीक है, यानी कि पाकिस्तान के राष्ट्रपति थे, उनका नाम था भुट्टो, ठीक है, तथा भारतीय प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने हस्ताक्षर किए। यानी कि शिमला समझौता पे अगर बात किया जाए हस्ताक्षर के, तो कौन कौन किया है, पाकिस्तान के जो राष्ट्रपति थे उस समय के, उनका नाम था भुट्टो, और जो प्रधान भारत के जो प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी, ये दोनों का जो है हस्ताक्षर है कहाँ पे, शिमला समझौता पे, ठीक है। इनमें कहा गया कि दोनों देश आपसी वार्ता द्वारा विवादों को निपटाएंगे, यानी कि इंदिरा गांधी और भुट्टो दोनों के बीच जो है एक तरह से शिमला समझौता हुआ और वहाँ पे जो है निर्णय लिया गया जो भी आपसी विवाद है भारत और पाकिस्तान का, उसको बातचीत के द्वारा सुलझा लिया जाएगा, न कि जो है युद्ध के द्वारा। तो इस प्रकार आप लोग जो है तो चलिए आगे का देखते हैं। आगे आप लोगों का मैकमोहन रेखा क्या है, तो देखिए बात करते हैं मैकमोहन रेखा पे। करा वर्ष उन्नीस सौ चौदह में तत्कालीन ब्रिटिश सरकार और चीन के मध्य शिमला सम्मेलन हुआ, ठीक है। यानी कि वर्ष उन्नीस सौ चौदह में क्या हुआ, जो वहाँ के जो भारत के जो तत्कालीन ब्रिटिश सरकार था उसके बीच और चीन के बीच, दोनों के बीच जो है यानी कि ब्रिटिश सरकार और चीन के बीच जो है शिमला सम्मेलन हुआ, ठीक है। तथा भारत तथा चीन के बीच जो सीमा रेखा निर्धारण हुआ, भारत और चीन के बीच क्या हुआ, सीमा रेखा का निर्धारण किया गया। इस सीमा रेखा को वर्तमान में मैकमोहन रेखा कहा जाता है। तो इस प्रकार आप लोग जो है मैकमोहन रेखा क्या है इसका सटीक आंसर दे सकते हैं। परीक्षा में पूरा पूरा नंबर जो है अबे करेगा। देखिए आगे का जो प्रश्न पे बात करें हम, कर रहा है उन्नीस सौ पैंसठ के क्या है, उन्नीस सौ पैंसठ के भारत पाकिस्तान युद्ध के क्या कारण थे। तो उन्नीस सौ पैंसठ में जो भारत और पाकिस्तान के बीच का जो युद्ध हुआ उसका क्या सब कारण था उस पर हम बात करेंगे। देखिए अक्टूबर उन्नीस सौ अंठावन में पाकिस्तान में सैनिक, सैनिक शासक फील्ड मार्शल अयूब खां राष्ट्रपति बने। यानी कि जो सैनिक था, पाकिस्तान के जो सैनिक शासक था, उनका नाम, उनका नाम जो था अयूब खां। क्या नाम था? अयूब खां। वो उन्नीस सौ अट्ठावन में जो पाकिस्तान के राष्ट्रपति बन गए, ठीक है। और इधर क्या हुआ था भारत के अंदर, सो देखिए करा उन्नीस सौ बासठ में चीन के हाथों भारत की पराजय ने उन्हें प्रेरित किया। यानी कि उन्नीस सौ बासठ में भारत और चीन का जो युद्ध हुआ उसमें भारत जो है ये हार गया था ना, तो भारत का जो पराजय हो गया था तो अयूब खां को लगा कि अब जो है हम भारत जो है अभी कमज़ोर है, अब भारत पे आक्रमण करके और कश्मीर को जो है हम अपना में ले आएंगे। तो देखिए क्या हुआ, यहाँ पे लिख दिए हैं जो चीन के हाथों में भारत की पराजय होने से उन्हें प्रेरित किया, यानी कि चीन के हाथों जो है भारत क्या हो गया था, पराजय हो गया था, और यही बात जो है उनको जो है प्रेरित कर दिया जो अब जो है हम जीत सकते हैं कश्मीर को। देखिए करा कश्मीर की समस्या को बलपूर्वक हल किया जाए, यानी कि वो इतना बात सोच लिए हैं जो अभी भारत कमज़ोर पड़ा है तो हम क्या करेंगे, कश्मीर का जो समस्या है उसको बलपूर्वक जो है जीत लेंगे। अतः क्या होता है देखिए, अतः सितंबर उन्नीस सौ पैंसठ में जो है पाकिस्तान ने कश्मीर पर आक्रमण कर दिया। अब इसी सब बात को देखते हुए जो है पाकिस्तान जो है कश्मीर पे आक्रमण कर देता है। कब करता है? सितंबर उन्नीस सौ पैंसठ में। तो आप लोग जो है इस वीडियो में जो है अभी तक जो है इतना प्रश्न जो है देख चुके हैं। इधर बता दें हम शिमला समझौता, मैकमोहन रेखा और उन्नीस सौ पैंसठ के भारत पाकिस्तान युद्ध के क्या कारण थे, ये सब प्रश्न आप लोग जो है देख चुके हैं। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आगे जो है हम और बताते हैं, वीडियो में बने रहिएगा आप लोग।
चलिए आगे का प्रश्न जो है हम ले लेते हैं। आगे का प्रश्न देखिए, करा बहुदलीय व्यवस्था क्या है। बहुत ही मज़ेदार प्रश्न है और एग्जाम में तो बार बार पूछा जाता है, इसलिए स्किप तो नहीं कीजिए और मन हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक करके शेयर वेयर करते चलिए सीधा। देखिए करा बहुदलीय व्यवस्था क्या है, इस पे हम बात करेंगे बहुत ही बारीकी से। बहुदलीय व्यवस्था वह राजनीतिक व्यवस्था है, यानी कि बहुदलीय व्यवस्था जो है एक तरह से राजनीतिक व्यवस्था है जिसमें क्या होता है, बहुत से राजनीतिक दल जो है राष्ट्रीय स्तर पर क्या करते हैं, चुनाव में भाग लेते हैं ना, तथा सभी दल सभी दल पृथक रूप में या गठबंधन के रूप में सरकारी विभाग पर नियंत्रण की क्षमता रखता है। जो भी दल चुनाव में निर्वाचित होता है, यानी कि जो भी दल चुनाव में जो होता है, जो जीत के आता है, प्रतिनिधित्व प्रतिनिधि बन के आता है, वो क्या करता है, जो सरकार के जो जो भी विभाग होता है उस पर नियंत्रण करता है। अब देखिए तो इस प्रकार आप लोग जो है इसका डेफिनेशन बहुदलीय व्यवस्था का लिख सकते हैं, बहुत ही सटीक है। आगे देखिए, आगे का जो प्रश्न है आप लोगों का प्रश्न है, योजना अवकाश का अर्थ बताइए। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। योजना अवकाश के बारे में बात करते हैं। देखिए भारत में जो योजना चलता है वो पंचवर्षीय योजना रहता है, लेकिन यहाँ पे क्या होता है सो देखिए कह रहा तीसरी पंचवर्षीय योजना के बाद, यानी कि तीसरी पंचवर्षीय योजना जब समाप्त हो गया तो उन्नीस सौ इकसठ से लेके उन्नीस सौ छियासठ के क्रम में जो है व्यवधान पड़ गया, यानी कि यहाँ पे जो है कुछ रुकावट जो है उत्पन्न हुई। देखिए तो रुकावट उत्पन्न हुई तो क्या हुआ, कह रहा है इसलिए एक वर्षीय योजना बनी, जिन्होंने यानी कि क्या हुआ, जो जो भी व्यवधान उत्पन्न हुआ उसको ख़त्म करने के लिए जो है भारत के अंदर जो है पंचवर्षीय योजना को बदल के एक तरह से मान लीजिए तो हम एक वर्षीय योजना कह सकते हैं। करा इसलिए एक वर्षीय योजना का जो है बनी। अब देखिए एक वर्षीय योजना कहिया से कहिया तक चला, उन्नीस सौ छियासठ से सड़सठ तक, सड़सठ से लेके अड़सठ तक और अड़सठ से उनहत्तर तक जो है लिया गया। ये था क्या, एक वर्षीय योजना हम इसको कह सकते हैं। यही बदलाव जो है योजना अवकाश में किया गया था, इसी को हम योजना अवकाश कहेंगे। आगे आप लोग समझ जाइएगा। देखिए आगे क्या करा है, चौथी पंचवर्षीय योजना जो है उन्नीस सौ उनहत्तर से लेके कब तक चले, उन्नीस सौ चौहत्तर तक चले ना। आगे देखिए करा तीन वर्ष की अवधि में तीन वार्षिक योजना आई, यानी कि तीन वर्ष में, यानी कि इधर देखिए छियासठ, सड़सठ और अड़सठ, तीन वर्ष में तीन बार जो है, तीन बार योजना जो है बदला गया। तो इसी को जो है हम क्या कहेंगे, इसे देखिए आई पंचवर्षीय योजना का क्रम ही टूट गया। इसे क्या हुआ, पंचवर्षीय योजना का क्रम टूट गया और इसी को हम क्या कहेंगे, योजना अवकाश कहेंगे, योजना अवकाश। तो आप लोग जो है योजना अवकाश समझ गए होंगे, इसका डिफिनेशन भी बहुत ही सटीक है, तो आप लोग नोट करते चलिएगा। देखिए अंतिम प्रश्न है आप लोगों का, कह रहा है जो पहली पंचवर्षीय योजना में किसे प्राथमिकता दी गई, तो भारत में जो पहली पंचवर्षीय योजना था उसमें मुख्य रूप से जो है कृषि को जो है प्राथमिकता दी गई थी। देखिए फिर भी हम बता देते हैं आप लोगों को डिफिनेशन। कह रहा पहली पंचवर्षीय योजना में कृषि को सर्वोच्च प्राथमिकता दी गई ना। आगे है, कह रहा साथ ही साथ विद्युत की परियोजनाओं पर बल दी गई, यानी कि सिंचाई और विद्युत। कृषि पे तो बल दिया ही गया, तो और सिंचाई पे भी बल दिया गया और विद्युत की जो परियोजना थी उस पे भी बल दिया गया। कब? जब पहली पंचवर्षीय योजना लागू हुई तब। तो आप लोग जो है इस प्रकार जो है इस प्रश्न का भी जो है आंसर देख लिए हैं। तो अभी तक हम इस वीडियो में जो है लगभग 10 प्रश्न जो है बता दिए हैं, जो एग्जाम के दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण होने वाला है। तो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और फटाफट जो है अपने कॉपी में उतार के याद कर लीजिए। धन्यवाद, thank you, जय हिंद, जय भारत।